नमास्कार दोस्तों सौगत है आपके अपने चैनल फैंटसी विन प्रेडिक्शन में तो दोस्तों कवर करने वाले एक कूल लेंड स्मूध टी रूंडी का मैच नमबर एट जो कि दोस्तों पखला जाएगा एएसपी विसे जे एंटी टीम्स के वेड़ी प्लाइंस करेंगे सुटों फुल स्टाइब रजन फो दोनों टीमों के एक प्लेर के स्टाइट से अकॉर्डिंग टू बैटिंग ओडर से आपको बतादूंगा इसमाच का टीम कॉंबिनेशन करेंगे वाला हमारा वो भी आपक टीम मिलेगी आपको मारे टीलेगराम चेनल पर मिलेगी तो अपने जल्दी से आकर हमारे टीलगराम चेनल को जोइन कर लेना इसी विडिए प्रिये लेट डवलू भी आपको फैंट सीव इन प्रिक्षन का चैनल दिखेगा 24,000 के अश्पा सब्सक्राइबर होंगे वह ही मारे अक्मात रियल चैनल है उसी चैनल को अपने जोइन करना है दोस्तों मैं नाम से कुछ प्रिये एक चैनल भी बने हैं तो फ्लीज आप उनसे ग्राउंड के अंदर बॉलर्स को ही एक्स्ट्राइडवांटर मिलता है बहुत ज़्यादा बड़े उंकाबले हैं यहाँ पर देखने को मिलते नहीं है आप 140-160 के रेंज में स्कोरिंग देख सकते हैं शुरुआती वर्ष में अच्छा खासा मोमन मिलता है पेसर्स को पहले पहले माची टीम को हो चुका है विए टीम पहला माच जीत के रहे हैं इनका बाइटिंग बहुत ही ज्यादा मजबूत है इस टीम में दूस्तों डॉबर की जो की राइट हैं बर्ष मनें विकट के प्रिंग भी करेंगे लास्ट गेम भी जीरू पर आउट हुए थे इस तर गी राइट हैंड बैट है और दोस्तों री सेंटल इनने स्कोट लेंड के लिए वी डिवरं किया है लास्ट गेम के थे इन्होंने 21,20 il का स्कूर किया है गें यह थे लनियू पांशफ दोस्तों ने 5 साल पहले इसटी की ए स्कोट लेंड नांट नेंट की ले थे जब मैंने इनको फर्स टाइम देखा था और देखा जाए और जब अंडर अंडिन निम से कहले थे तब बॉलिंग भी करते थे लेकिन पिछले चार शे मैंने से उन्हें बॉलिंग करना बंद कर दिया पतोर बल्लेवाज खेले यहां भी पहले गें में जो इंक्याउन रन की एक ब बड़ा स्कोर नहीं देखें को इसरी से पहले को इतना बहुत बड़ी इनिंग्स उनके बल्ले से नहीं निकले थी नमबर तीसरा बैटिंग ओंडर रहेगा सेंट बाटन का जो लेट टान बार्स में ने राइट आम मेडियम पेस बॉलिंग करेंगे लास्ट के उनने दो औ कट थे एक ततालिस का स्कोर था तो औरोल बड़ी हाल डाउंडर है किस्टोफर मैकब्राइट की बात करें ये भी स्कॉट लेंग की प्लेयर हैं लास्ट गेम दोस्तों ने 59 की दू और की बालिंग करा है बिकटलस रहे इस त्री स्पिल जो लास्ट के तीन गेम के लिए थे इनको कोई ले भी नहीं रहा था तब हमने इनको कैटन किया था बहुत कम सेलेक्शन लास्ट मैच में था इस बार तो सब लोग मनाएंगे लेकिन वाकी काफी टालेंट है लास्ट गेम दोस्तों इसरी स्पेल जो लास्ट गेम केल था बावंट रन चार विकट से उसके पहल इनका पहुंस देखा जाए तो ठेक ठाक था था थोड़ा बैटिंग से बैकप देंगे प्रस दो तीन वर क्यास पैसन से बावलिंग देखेंगे लास्ट गेम में तो पूरी चार वर कर गये थे हलांकि इस्टेम कास बावलिंग ऑप्शन धेर सा रहे हैं लेकिन आज आप आप नहीं रखिए क्योंकि बैटिंग से बैकप देजाए यह बावलिंग से बावलिंग से बावलिंग कर जाते हैं और यहां पे नीचे दिखिए दोस्ते हैं यकनी वटली जो के लप्ताम पे सारे लास्ट गेम में दोवा डाल के निकाला इस रीच से पहले भी प्रतरसन इनका जो था उतना कुछ खास नहीं था इसरी से पहले जो लास्ट के चार गेम खेल थे चार में से एक भी मैच में बिगट नहीं मिलता चारो मैच में बिगट लेस यह रहे थे बात कहने दोस्तों आप मेरिकलिन की जो की राइट अम मीड़ेम है माइकल मेरिकलिन लास्ट इसरी से पहले भी आप इनका पहुंच देखेंगे तो अच्छा था जीरो विगट एक दो विगट एक विगट तो अपनेटी मैजा प्लेयर ट्राइ कर सकते हो यहां से टैसलो एलन को आप शोड़ सकते हैं उतना कुछ खास प्रतरसन नहीं रहा लास्ट गेम में तो बॉलि मुझे उतने कुछ खास प्लेयर लगे नहीं आप इनको भी छोट सकते हैं हाँ चार वर की बॉलिंग कराई थी तो ठीक ठाक पिक रहेंगे मतलब आप रोटेशन लाइक प्लेयर है मैं कहूं तो अब किसी टीम में जीसे आप ले सकते हो दूसरी टीम में इनको रोटेट कर स पर पहले कमेंड में टेलेग्राम चैनल को लिंक मिल जाएगा क्लिक करके आप टेलेग्राम से जोड़ जाएए और लेड़ी दोस्तों आप इमारे टेलेग्राम चैनल पर 24,000 जाद लोग जोड़ चुके हैं यूट्यूब चाहाँ को सब्सक्राइब ने किया यहां पर दैरे फ्रांसिस बात कहां दोस्तों वीड़ास को जो राइट हैं बट्समें लास्ट गेम पे जीरो पे गए थे बैटिंग सक्षन में इसरी से पर जो लास्ट के पांच गेम खिलते तेस पांच इकीस और अठाटाइस का स्कोर था बीस के आसपास सकोर कर सकते हैं इस प्लाइटिंग सक्षन से तीन प्लाइड लेने हो थे बैटिंग सक्षन में आपको मिल जाएंगे बात कहां दोस्तों है डायरी फैर फ्रांसिस के राइट हैं बट्समें बिकट के पर बल्ले बार लास्ट गेम में इठा रहा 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 है यह भी काफी अच्छे बल्ले इस प्लाइटिंग से एक मैच में जीरो था एक मैच में एक था बॉलिंग दो मैच में मिला था बॉलिंग यहां बिल नहीं रही बैटिंग का उत्रों कुछ खास इंपक्ट है नहीं आप छोड़ सकते हो लास्ट आम पे सा राइट इनमर्स में लास्ट गेम बार रहा रहा इस रिसपल इनका प्रदसन बहुत जबर चास था दो बिगट 33 रन एक बिगट 8 रन दो बिगट 3 बिगट तो और रहा बॉलिंग और बैटिंग दोनों से पॉइंट देंगे तो आपके टेम होना चाहिए कैप्टन वाइस कैप्टन की भी अच्छी आप्टन है जटीया मार सकते हो यहां से निकोला स्टपिन को लास्ट गेम में बॉलिंग ही नहीं मिली थी इस रिसपल जो आखरी के चार गेम में बॉलिंग कर रहा था उनको एक बिगट पराप्त हुआ था बात कहने दोस्तों आप ग्लेंट और बिलियम्स की लेप्टाम और्थ रोक्स हैं सब्सक्राइब कर लिए था सब्सक्राइब करके बल का आइकन प्रेस कर लिए तो दोस्तों इस मैच का टीम की है चली हम टीम देखते हैं दोस्तों बिकट के प्रेंग सक्सें में माईकाल ड्रोवर और यहांसे डाहरे फ्रांसिस के साजारों दोनों ही कीपर इंपॉर्टन्स तो दोनों अपनी टीम के लिए उपन करेंगे प्लस डोवर को इसलिए लखना जड़ोए क्योंकि मजबूर टीम के कीपर है तो कोई ची अब दोस्तों यहां पर यहां से डीफ्रांसिस एक साथ दोनों अपन करेंगे लेकिन अब देखा जाए पीटर्स को उस प्लटपरम हमें ट्राइग करना है यहां पर तीन बैस में जरूरी है बागी ड्रीम पे हम दो बैस्मान के साथ काम चला सकते हैं इसलिए मैंने आप ड बैस्तों से लेकिन में पॉर्लिंस तो से चारों में टीम में ठीम हें बैटे के यहां नहीं बैटे जा रहा है बात क्यां दोस्तों आप प्रोस्टेशन में जो ट्राई कर सकते हैं आपका से एकाद दू अच्छी आप्शन हैं आप मिल जाएंगे जिसे जी विलेम से लास्ट की में बहुत अच्छी बोलिंग कर रहा है थी आप इनको जील में रोटेट कर सकते हो ऐसे वैटली को भी आप ग्राई के अंदर ये सब्सक्राइब कर सकते हैं इसके साथ वैटिक प्राईट के अंदर ऑर जो प्लेयर हैं यह थी आलमड्य काम करेंगे हैं असपास दो लें लें लास्ट गेम कराई तो आप इसको शुल्स नंबर तीन के आप इसको बैटिंग करेंगे मेरे साब से अप इन दुनों को भी इसका लोगा सकते हो तीन से लिए चार वर वर के बालिंग करेंगे नमर शेकर वैटिंग करने आजाते हैं तो यह कुछ जगह इनिक साथ अपन करने आते हैं इपीटर्स उनको ट्राई कर लेंगे इपीटर्स और डिफ्रांसर्स ओपन करेंगे एक साथ आते हैं फ्रांसर्स को मैंने ड्रीम पेश लिलिया है क्योंकि केचेंग उना स्टम्पिंग जिब कुछ पाउंट दे सकते हैं इसी वीडियो को डिस्केप्शन में और फर्स्ट कमेंड में लिंक मिलेगा टिलग्राम का क्लिक कर गया आपने जुरू जाना है 24 जाश ज़्यादा बंदे हो लेडियों पहाँ जोईन हो चुके हैं टिलग्राम जरूर जोईन करने वीडियो वास करने के लिए आपका दिल से धन्यवाद